मेरा बेटा बच्पन से हीोड होना चाता था मेरा बेटा ही जो है वह पहले इस्लाम में रिवर्ट हुआ था उसके सारे प्रप्रण द्रियॉर की क्योंकि वह spiritual था बच्पन से उसने सारे हिंदु धर्म की और भी सारे धर्मों के बुक्स पढ़ता रहता था वेद भी पढ़त धर्मांतरन करवा रहे हैं, गन पॉइंट पे आपने रखा कि बोल, तेरा धर्म चेंज हो गया, और मैंने धर्म यहाँ पे बैठे बैठे चेंज कर लिया, आपने मुझे जबरदस्ती करवाया, तो बाहरा मेरे साथ है, मैं अपने घर चली गई, मेरे उपर आपने क्या डाल या कोई नया कवच डाल दिया, मुझे बास समझ में नी आती, चेंज करवाया कैसे जाता है, कोई अपनी मर्जी से, जब पूरा यह हम पूरा पढ़ ले, उसके बार मुझे से समझ में आए, अपनी मर्जी से कोई भी कुछ करता है, कोई किसी को आज की डेट में एक पलपनियों से मैं हूँ, आपके साथ नदी मक्टम, मौलाना उमर गौतम को ले करके उत्तर परदेश की सियासत और उत्तर परदेश की पुलिस द्वारा, जो भी बाते सामने आ रही हैं, उनके बारे में आप तमाम लोगों को बताया जा चुका है, पर एक कहानी ऐसी भी है मौलाना उमर गौतम की जिस तक शायद मीडिया नहीं पहुँचना चाहता और जो सच्चाई है, उस सच्चाई को दिखाना नहीं चाहता, क्योंकि यही डंके की चोट पर बार-बार मीडिया के जरिये कहा जा रहा है, कि मौलाना जो है, वो धर्मांतरन कराते थे, धर्मांत कराने जा रहा हूं, जो हाली में अपने धर्म को छोड़ करके मुस्लिम धर्म अपनाया है, उनकी किस तरीके से पूरी बाते हैं, उनको भी सामने रखेंगी और मौलाना उमर गौतम के पूरे मामले को किस तरीके से देख रही है, इसके बारे में भी जानना जरूर है, मैं स मुझे ये समझ में नहीं आता, मैं सबसे पहले आप से पूछना चाहती हूँ, कि क्या आज की डेट में कोई किसी को जवरदस्ती कुछ करवा सकता है, अगर कोई कुछ करवा सकता है, तो अपने बच्चे को जो पेरेंट्स हैं, उनके बच्चे बिगड क्यों जाते हैं, उनक तेरा धरम चेंज हो गया, और मैंने धरम यहां पर बैठे बैठे चेंज कर लिया, आपने मुझे जबरदस्ती करवाया, तो बाहर आप मेरे साथ है, मैं अपने घर चली गई, मेरे उपर आपने क्या डाल दिया, कोई नया कवच डाल दिया, मुझे बास समझ में नहीं आती चेंज करवाया कैसे जाता है, कोई अपनी मर्जी से जब पूरा ये हम पूरा पढ़ ले, उसके बाद मुझे से समझ में आई, अपनी मर्जी से कोई भी कुछ करता है, कोई किसी को आज की डेट में बच्चे को भी आप टौफी भी नहीं खिला सकते, आप एक बच्चे को जबरदस्ती की गन के पॉइंट पर वो भी नहीं खाएगा, अप तो धरम तो बहुत बड़ी बात है, और जिनका चेंज कराया गया, वो बहुत बड़े हैं, कोई छोटे छोटे बच्चे नहीं हैं, जिनको मार के कराया गया, और यहां आपने करवा दिया, बाहर जाके भी मेरा धरम चेंज ही रहेगा फिर, मैं अपने घर चली गई, तो आपकी गन से डरती रहोंगी फिर भी, नहीं न, मैं यहां पर मुस्लिम बन गई, आपने बना दिया, और मेरे घर में मेरे साथ तो नहीं है, महां पर तो मैं हिंदू हूँ, क्या लोजिक है, मुझे तो कोई लोजिक ही समझ में नहीं आता इस चीज का, वे लोजिक तो हो, जिस तरह की की सियासत हम देख रहे हैं उत्तर प्रदेश में खास तोर पर मैं बात करूंगो मौलाना उमर गौतम को लेकर के जो तस्वीरे सामने आ रही हैं, उन तस्वीरों में कितनी सच्चाई है, क्योंकि तमाम आरोब जो हैं अब लगा दिये गए हैं, यह मानिए कि पूरे विलन के तौर पर मौलाना को पेश कर दिया गया है, मौलाना जी के बारे में अगर मैं बात करूं तो उनके बारे में मैं आपको बताऊंगी एक बहुत ही अच्छी बात कि मेरा बेटा बच्पन से ही रि वेद भी पढ़ता रहता था, जब लास्ट में उसने जब कुरान पढ़ी तो उससे लगा दिस इस तरुथ और जो वो गौड की तलाश में था उससे लगता है कि सीधा धर्म भगवान से बात की जाए ना, बीच में कोई और क्यूं है तो उसकी मेरे से इस बारे में बात हो मुझे नहीं पता था, उसने अपने एक फ्रेंड से बात की और उसने बोला कि हाँ ये जो की होता है ये लेकिन उसने का मैं तो इसलाम कबूल करना चाहता हूं तो बेटे को नहीं पता था इससे लेटेड उसने का कुछ मैं ने पढ़ा है ममी मेरे से डिसकस किया कि इसमें पेपर्स वगारा कुछ चाहिए होते हैं कुछ बनाने हो चाहिए मुझे तो मैंने बोला कि मुझे नहीं पता इससे बारे में कुछ भी तो उसके फ्रेंड ने बोला कि हा मैं एक सर को जानता हूं वो इसमें तुमारी हेल्प कर सकते हैं पेपर्स वगारा तुमारे बनाने म वो गौतम सर के पास आया और गौतम सर से उसने बात की तो गौतम सर ने उसको कुछ बुक्स पढ़ने के लिए दी और पढ़ने के लिए का कि पहले आप इसके बारे में पूरी जानकारी लो इसके बाद में आप मेरे से फिर मिलना उसे वो बुक्स दे के भेज दिया वापिस सेकंड टाइम फिर से मेरे बेटे ने फोन किया बहुत मुश्किल से उसको उनका मिले वो और उन्होंने कहा कि ठीक है फिर से उनको बुक्स कुछ दे के दो तिन और बुक्स दिन रही और फिर उसको घर भेज दिया जवर दस्ती कहा की मुझे वाद समय में नहीं आई इसके बाद में मेरा बेटा थर्ड टाइम उसने कॉल किया तो सर ने उसे बहुत दिन के लिए टाल दिया उसके बाद मेरा बेटा जो है वो उसने बाद की सर से सर मैं मिलना चाहता हूँ एक बार तो उसने का की नहीं आप मताईए मैं आपकी पहले मदर से मिलना चाहता हूँ आपकी मम्मी मेरे से मिल सकती है उसने का मोस्ट वैलकम आजाईए मेरे घर ये बाद से मैं इतनी इंप्रेस होई की सर मेरे से मिलने हमारे घर आए और उन्होंने बताया मुझे कि आपका बेटा इसलाम कबूल करना चाहता है आपको कोई objection तो नहीं है इस बास से मैं shocked रह गई इसमें बताये कि ये पूरा जो उनके ओपर ये इल्जाम लगाया जा रहा है इस बास से तो पूरा इल्जाम ही खतम हो जाता है क्योंकि मिरे से मिलने आए पहले कि ये पेपर्स बनाना चाहता है आपका बेटा तो क्या आर यू एगरी तो मैंने बोला नहीं मुझे कोई प्रावलम नहीं है क्योंकि ये तो भगवान का नाम है भगवान का नाम लेने से तो मुझे कोई प्रावलम नहीं, वो किसी भी तरीके से भगवान का नाम ले तो आप मैं आज शुकर गुजारूं कि मेरा बेटा जो है उसने इसलाम एक्सेप्ट किया और आज की डेट में जो पहले उल्टे सिधे काम किया करता था वो सब अब वो नहीं करता है तैंक यू सो मच और इतना ही मैं बूलना चाहूँ तो आप देख सकते हैं कि exclusive खुलासा जो है जो आरोप लगाये जा रहे थे मौलाना घौतम के उपर के जबरन धर्मानतरन कराया गया बातों में आपने देखा कि किस तरीके से अपनी बातों को मौलाना ने रखा कहीं जबरन नहीं की गई जो कि आरोप उनके उपर लगाये जा रहे है जो कि बातों में आरोप ख़याे है जो कि ऑदकने है